गुद्मारिंग स्टूदिंस तूदे विल डिस्कूस चाप्टर फूर इंपॉर्टेंस ऑफ प्लांट्स कुश्चिन अंसर शेक्षिन दी एंड ई बच्चों पूशता है कि प्लांट से हमें फूट किस फॉर्म में मिलता है किस रूप में अंसर क्या होगा वि गेट फूट इन दा फॉर्म अप फूट वेजिटेवल्स पॉल्सेज एंड ग्रेंस हमें फूट जो मिलता है प्लांट से वो किस रूप में होता है फूट्स वेजिटेवल्स पॉल्सेज दाले एंड ग्रेंस अनाज के रूप में नौ कोशन नूबर टू रूप वच्छो प्लांट सॉइल की हैल अप मदद कैसे कर थे आ अंसर प्लांट सबाइंड वार्इन दा सोइल्स विद लिवज उप व देयर रूट्स प्लांट क्या करते वच्छो बांध कर रखते हैं एंड सॉइल को अपने रूट से बच्चों पूशता है कि deforestation क्या है और यह क्या हमारे लिए अच्छा है या बुरा है आंसर क्या है cutting down of trees on the large scale is called deforestation जब हम बहुत संख्या में पेड की कटाई करते हैं तो उसे deforestation कहते हैं no it is bad for all of us नहीं यह हम सबों के लिए बहुत पुरा है now section E list any four uses of plants बच्चों question number one कहता है four use बताईये plants का four uses of plants are first plants are used to make medicine plants give us food plants give us food plants give out oxygen gas during the day तो four uses में हमने क्या लिखा पहले plants क्या करते हैं हमें plants का use हम लोग medicine बनाने में करते हैं plants हमें food देते हैं plants हमें उठ देते हैं plant क्या कहते हैं oxygen gas देते हैं during the day दिन के समय now question number two how do plants act as air purifier plants कैसे act करते हैं purifier का answer क्या है plants give out oxygen gas during the day plants क्या करते हैं दिन के समय oxygen gas देते हैं this helps to increase the amount of oxygen in the air और ये क्या करता है मदद करता है oxygen gas की amount को बढ़ाने में air में and thereby purifies it और इस तरह क्या करते हैं plants purify करते हैं now question number three suggest three ways that can help to conserve plants बच्चों कहता है three ways तीन तरीका बताईए suggest किजिए या तीन तरीका बताईए जो हमें मदद कर सकता है plants को बचाने में the three ways first let us not cut tree plants को नहीं काटे planting new plants new plants लगाए जिसे afforestation कहते है when on deforestation और क्या करना हमें when on deforestation okay thank you I hope you understood question answer very well thank you